नमस्कार दोस्तों, इनकी रनिंग एज 44 इयर्स है, 43 ये कंप्लीट हो चुके हैं। इनका सवाल है, मुझे मकान चाहिए, कब मिलेगा? आपके हाथ में बहुत बड़ा जीवन रेखा पर ट्रायंगल बना है, कम से कम 15-20 साल का। तो इस पीरियड में आपके जीवन में अच्छी खासी प्रॉपर्टी आएगी और कभी भी आप मकान ले सकते हो इस तरह के ट्रायंगल के अंदर। तो ये योग तो आपके जीवन में कंप्लीट बना हुआ है। मुझे बड़ा काम करना है, दुकान चलाना है, अच्छा नहीं लगता, बड़ी इनकम वाला बिजनेस करना है। आपकी धन रेखा वैसी मजबूत नहीं है, ठीक है, 2-3 सालों के बाद इनकम बढ़ेगी पर उतनी भी दमदार आपकी धन रेखा नहीं है। हाँ, जिस व्यक्ति के हाथ में सनमाउंट पर फिश साइन होती है तो उसे कहीं ना कहीं अंदर, यानी एक देसी भाषा में मैं समझाऊं तो उसे मिला रहता है मर्सिडीज गाड़ी का इंजन या मर्सिडीज गाड़ी, और उसे जब धन रेखा अच्छी नहीं होती तो पगडंडी पर गाड़ी चलानी होती है। तो ये सेम कंडीशन आपकी भी है। ये तो आप नसीब वाले हो कि आपके हाथ में फिश साइन है, नहीं तो इस तरह की धन रेखा में आप कुछ भी प्रोग्रेस नहीं कर पाते। आपके पास समृद्धि भी है, आपने मुझे जानकारी भी दी है, पर यह साइन नहीं होती तो ये चीज बनती भी नहीं आपके जीवन में। आपके पिता ने बनाया हो या आपने बनाया हो, ये ड्यू टू इस साइन के कारण है। अगर ये ना होती तो इस तरह की धन रेखा में बहुत ज़्यादा विकास नहीं होता। तीसरा सवाल है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स के लिए, बड़े पॉलिटिक्स के लिए कहीं ना कहीं यस साइन चाहिए हमें। यहाँ पर एक इस तरह की यहाँ पर भी फिश साइन चाहिए, यहाँ ट्रायंगल चाहिए कहीं ना कहीं छोटा बड़ा, और जो धन रेखा होती है उसके आसपास कहीं ना कहीं छोटी मोटी फिश साइन चाहिए। हाँ, आप लोकल पॉलिटिक्स जैसे सरपंच है, क्योंकि फिश साइन है आपके हाथ में तो सरपंच है या इस तरह के जो छोटे मोटे इलेक्शन है उसके अंदर आप पार्ट ले सकते हो। बाकी बड़े लेवल के इलेक्शन का तो ये हाथ नहीं है। और दूसरी चीज जो हमारा दर्द, मुझे जिस तरह के फोटोग्राफ देखने की आदत है तो वो जब प्रोवाइड नहीं होता, सवाल आप लोगों के सारे उसी तरह के होते हैं। अगर साफ फोटो हो तो भी उतने ही सवाल होंगे और इस तरह का फोटोग्राफ हो तो भी सवाल तो उतने ही होंगे। आप हमें ए के फोर्टी सेवन देते नहीं हो और एक पुरानी राइफल से हमें गोली चलाने कहते हो कि ए के फोर्टी के सेवन की तरह शॉट लगाओ, तो वो पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि कहीं ना कहीं लाइनें समझने के लिए अच्छी क्लियरिटी वाला फोटोग्राफ चाहिए।
तो वो आप लोगों के पास अवेलेबल नहीं होता, आपकी अपनी परिस्थितियाँ होती है, समय का अभाव होता है। पर हमारी भी एक लिमिटेशन है, क्योंकि हमें जो दिखेगा वही हम बता पाएंगे, तो ये हमारी भी मजबूरी है। नो डाउट आपके अगर धन रेखा के आसपास कहीं ना कहीं इस तरह की कोई साइन हो तो मैं कह सकता हूँ कि इस पीरियड में आप ट्राई करिए, पर इस तरह के फोटोग्राफ में वो पॉसिबल नहीं होता, वो दिखेगी भी नहीं। और रूबरू में भी आ गए तो हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तब जाकर कोई एक आध फोटो शार्प आता है, उसमें इस तरह की साइनें दिख जाती है। इतना हार्ड सब्जेक्ट है ये पॉलिटिक्स का, बहुत हार्ड सब्जेक्ट है। जितना आसानी से समझ में आता है उतना आसान नहीं है। बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है, यहाँ देखनी होती है, यहाँ देखनी होती है, यहाँ पर, यहाँ पर, बहुत जगह पर उसकी संकेत देखने होते हैं। तो छोटे मोटे इलेक्शन में आप पार्ट लीजिए, बहुत बड़े लेवल के इलेक्शन वाला ये हाथ नहीं है। छोटे इसके लिए कह रहा हूँ कि कहीं ना कहीं आपके हाथ में फिश साइन है तो वहाँ पर सफलता मिलने के चांसेस रहते हैं। अब आपके ओवरऑल पाम का आपके हाथ में देखिए कितना बड़ा ट्रायंगल बना हुआ है। बहुत सारी प्रॉपर्टी आप खरीदने वाले हो आने वाले समय में। ये कम से कम 20 साल के आसपास का ट्रायंगल है, तो खूब प्रॉपर्टी आएगी, आप वो चिंता मत करिए। आपके पास है भी प्रॉपर्टियाँ, आपने कहा भी है, तो वो तो ड्यू टू फिश साइन के लिए आई, आ, कारण आई है। और ये आपके हाथ में अच्छा योग बना हुआ है, किसी भी समय आपको अच्छी प्रॉपर्टी हाथ में आ जाएगी, तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, परसों जो सेकंड सवाल है कि मैं बड़ा काम करना चाहता हूँ, तो इस तरह की आपकी फेट लाइन नहीं है। नो डाउट आप ईश्वर ने आपको साइन तो अच्छी दे दी, पर उसके सामने जो धन रेखा देनी चाहिए वो इतनी उत्तम नहीं दी है। तो ये बेसिक समझ भी आप रखिए। अब इस पाम को देखें तो यहाँ पर एक सीधी रेखा बन रही है, धनुष आकार। जब इस तरह की स्थिति होती है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम पूरा स्क्वायरिश है। ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाते हैं। ऐसे लोगों को दो दिन अगर दुकानदारी, जैसे अभी बरसात का मौसम है, दो दिन जोर से बरसात आया, दो दिन बिजनेस नहीं हुआ बरसात, ड्यू टू बरसात के कारण, फिर भी इनको कहीं ना कहीं मन में ऐसा फीलिंग आएगा तीसरे दिन कि जीवन तो पूरा हो चुका, अब क्या बचा है, कुछ धंधा ही नहीं चल रहा। तो ये ये कंडीशन ऐसे चौड़े पाँव वालों को होती है, पर बहुत मेहनती होते हैं। रेगिस्तान में भी भेज दो तो वहां से भी मीठा पानी निकाल के लाए। इनका अंगूठा नो डाउट अधिकारी टाइप का ही है, फर्स्ट फैलेंज काफ़ी नुकीला है, तो अच्छी जिद होती है काम की। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते हैं। और अंगूठा मांसल है तो पर्सनालिटी भी काफ़ी अच्छी होती है। और ऐसे लोगों से बाप बनकर दस रुपया नहीं ले पाओगे, पर बेटा बनकर चाहे उतना ले लो, इस तरह की पर्सनालिटी इनकी होती है। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना अच्छी खासी होती है और सूर्य की उंगली भी बड़ी है तो ये व्यक्ति को हिम्मती बनाती है। कैसा भी समय हो व्यक्ति जीवन का आनंद लेता है और जेब में पचास हजार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग लेते हैं। और ये जो फैलेंज इस तरह के होते हैं, ऐसे लोगों को पॉलिटिक्स से काफ़ी लगाव होता है। मैं ये नहीं कहता कि हर व्यक्ति पॉलिटिक्स में पार्ट लेता है, पर इनको पॉलिटिक्स की बात करना, बचपन से कोई ना कोई पार्टी के ये फॉलोअर होते हैं। इलेक्शन के समय तो इनकी चरम पर होती है डिस्कशन, ये एक खासियत इनमें पाई जाती है। ये उंगली का सिरा मुड़ रहा है तो पैसा कमाने की ललक ज़्यादा रहती है और ऐसे भी फिश साइन वालों को बहुत ज़्यादा ललक रहती है। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची, व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कहीं ना कहीं कमज़ोर होता है जब ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंचती। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। बुध पर्वत पर सीधी खड़ी लाइन जा रही है और बुध पर्वत अपने आप में उभारा, प्लस यहाँ पर एक एपेक्स साइन भी बन रही है। ये बुध के गुणों को बना बढ़ा देती है, यानी बिजनेस सेंस इनमें पावरफुल होता है। और बुध पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति को सुंदरता भी मिलती है। थोड़ा सा यहाँ पर पार्ट उभारो तो नाम के प्रति भी ज़्यादा जिज्ञासा होती है इनको, छोटा सा भी काम करे तो नाम होना चाहिए, ये भी फीलिंग इनको रहती है। तो ये सारी कंडीशन व्यक्ति के जीवन में रहती है। अब सन माउंट पर बड़ी मुश्किल से ढूंढने की कोशिश करने पर दिख रही है, ऐसी कंडीशन है। अब आप इसके अंदर आज़ादी के समय की ए के फोर राइफल दे दी आपने और आप एक्सपेक्टेशन ए के फोर्टी सेवन जैसा होता है। ये देखिए, ये काफ़ी बड़ी फिश साइन यहाँ पर नज़र आ रही है। एक यहाँ पर भी शो हो रही है, एक यहाँ पर भी हो सकती है, हो ये किंतु परंतु में, और ये दो में किंतु परंतु नहीं है। तो ये कंडीशन है, यानी इंक लगाने के बाद भी उतनी उभर कर नहीं आती चीजें। तो ये हमारी लिमिटेशन यहाँ आती है, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है। ये फोटोग्राफ आपके पास भी होगा, आप भी उसे निखर के देखिए। हम ये पेन होता है जब आ, आ, आप लोगों के पास वो लेवल का फ़ोन नहीं होता तो जो फोटोग्राफ अच्छा लेता है, तो ये पेन हमारा भी है।
अब यहाँ पर एक विद्या रेखा है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। सेकेंड चीज़ देखें तो एक, दो, ये एपेक्स साइन बन रही है, ये भी एक एडवांटेज है, ये भी सूर्य के पावर को बढ़ाती है एपेक्स साइन भी, तो ये एक प्लस पॉइंट है इनके जीवन में। शनि पर्वत फ्लैट है तो व्यक्ति को आलस क्या होता पता ही नहीं होता, और थोड़ा सा पार्ट यहाँ उभार है तो हो सकता है सुबह उठने में अच्छा ना लगता हो। और एक लाइन जुपिटर की ओर जा रही है और एक लाइन थोड़ी सी सूर्य पर्वत की ओर भी जा रही है, और इनका चंद्र पर्वत भी ज़्यादा अच्छा है, तो हो सकता है भविष्य में कभी ना कभी विदेश से भी संबंध आए। और शनि कंटिन्यू फेट लाइन बनी हुई है तो कंटिन्यू इनकम आती रहेगी इनके जीवन में। अब चलते हैं इनके jupiter mount पर। jupiter mount में थोड़ा सा इस फोटोग्राफ के हिसाब से देखो तो थोड़ा सा हल्का सा उभार है, तो थोड़ी सी पारिवारिक समस्याएं तो रहेगी इनको, हो सकता है इन्होंने कोई उपाय किया हो, बाकी ये थोड़ी तो पारिवारिक समस्याएं देने वाला jupiter mount है। और ये कंटिन्यू चलने वाली लाइन है, ये व्यक्ति को कंटिन्यू प्रोग्रेस कराती है जीवन में। और यहाँ पर भी एपेक्स साइन है, तो ये बहुत बड़ा खेल करती है हमारे जीवन में, ग्रहों की शक्ति को बढ़ा देती है। स्टार अपना काम करता है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ाता है शक्ति, पर ये भी शक्तियों को इंक्रीज करती है ग्रहों की। अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो इस तरह का अंदरूनी मंगल व्यक्ति को शारीरिक रूप से काफ़ी अच्छा बनाता है, और बाहरी मंगल उससे भी अच्छा है। तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा हिम्मती होते हैं और हिम्मत से चीज़ों को सॉल्व करते, और जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते। चंद्र पर्वत मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये थोड़ा सा दबा हुआ है तो थोड़े बोलने की आदत ज़्यादा रहती है व्यक्ति में, और ये पार्ट इतना अच्छा है कि ये विदेश से संबंध लाता ही है। एनी how, चाहे बुढ़ापे में आओ कहीं पर भी आओ, पर विदेश से संबंध आएगा ही। अच्छे परचेसर होते ये लोग, जब पैसा कमाते तो इनके घर के फर्नीचर और दुकान के फर्नीचर देखने लायक होते। रिफाइंड सोच होती है, नया नया कार्य करने का शौक होता है। बुध लाइन भी है इनके हाथ में, मनी ट्रायंगल भी, पर बहुत हल्की रेखाओं के द्वारा बन रहा है, और ये थोड़ा सा ओपन है और हल्की रेखाओं से बनता है। फिश साइन वालों को मनी ट्रायंगल ना भी हो तो कोई भी फर्क नहीं पड़ता, पर इनकी धन रेखा भी एक्सपेंसिव है और मनी ट्रायंगल भी कहीं ना कहीं खर्च का पैमाना ज़्यादा बता रहा है।
शुक्र पर्वत भी काफ़ी अच्छा है, तो ऐसे लोग कपड़े अच्छे पहनते, अच्छी तरह रहते, पैसा कमाने का शौक होता है और खर्चने का भी शौक होता है, और लग्जरियस लाइफ की बहुत चाहत होती है और उसे प्राप्त भी करते। हृदय रेखा देखे तो कंप्लीट शनि पर्वत से शुरू होती है और दोनों के बीच में गैप है, तो किसी न किसी को पूछकर ये जीवन के निर्णय लेते होंगे। और ये यहाँ से निकली, शनि पर्वत से जब हृदय रेखा निकलती है तो व्यक्ति में तीन ही गुण धर्म होते हैं। एक तो सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ ध्यान जाता है, ज़्यादा सोचते तो ज़्यादा कमाते भी है। इनकी अभी भी इनकम अच्छी है, बहुत ख़राब भी नहीं है, पर ये जो डिजर्व कर रहे हैं वो अभी तक इनकम नहीं है। सेकंड, कामुक भावना देती है ये लाइन। और तीसरी चीज रहती है कभी-कभी फिजिकल बनते हैं। ये तीन गुण धर्म पाए जाते हैं। और हृदय रेखा काफ़ी उत्तम है, तो जीवन का आनंद लेने वाले लोग होते हैं। इस तरह की हृदय रेखा, इनकी सारी रेखाएं अच्छी है। माइंड लाइन देखे तो माइंड लाइन भी पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है और ये सीधी चलकर यहाँ तक आ रही है और यहाँ पर एक थोड़ी सी झुकाव भी ले रही है इस तरफ से। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी थोड़े से धार्मिक बनते जाएंगे, सपने भी आएंगे। घर में किसी एक व्यक्ति को थोड़ा सा ज़्यादा बोल बोल करेंगे, बहुत ज़्यादा तो झुक नहीं रही है, और थोड़ा सा ज़्यादा प्रेशर आने पर गुस्सा भी आता होगा, ये भी रहेगा। और ये महत्वाकांक्षी व्यक्ति बनाती है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करते हैं। इनके हाथ में देखे तो लगभग राहु रेखा 31 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा था। इस पीरियड में कोई ना कोई रुकावट आई होगी इनके जीवन में। एक 35 के आसपास छोटी सी आभास हो रहा है, हो सकती है राहु रेखा। एक 38 के आसपास भी छोटी सी राहु रेखा दिख रही है और एक 40 के आसपास बड़ी राहु रेखा दिख रही है। और उसके बाद 45 में एक छोटी सी दिख रही है, एक 47 में छोटी सी दिख रही है और एक 48 में भी छोटी सी दिख रही है और एक 52 में छोटी सी दिख रही है। और ये बहुत बड़ा ऑफशूट जा रहा है और इसके द्वारा ये पूरा ट्रायंगल बन रहा है। ये पूरा जमीनों का योग है। ये आपके लिए कम से कम 20 से 25 साल अच्छा समय रहेगा जीवन में और खूब सारी प्रॉपर्टी आप लोगे। और जीवन रेखा काफ़ी उत्तम है, चलकर सीधी यहाँ तक जा रही है। अब इनकी फेट लाइन को देखें तो एक कट लगभग 28 के आसपास लगा। फिर इनके जीवन में यहाँ पर बदलाव आया होगा, लगभग 38 के आसपास कोई ना कोई कमाई के साधन में बदलाव आया होगा। ये लाइन ने या तो घाटा दिया होगा या इन्वेस्टमेंट हुआ होगा 39 के आसपास इनके जीवन में। एक कट 40 के आसपास कोई ना कोई घाटा इनको गया होगा 40-41 के आसपास। और इनकी जो आगे वाली जो स्थिति है वो देखे तो नाड़ी का रेखा इनको बार बार इस तरह से चाल रही है। तो ऐसे लोगों को बीच में इतना प्रोग्रेस नहीं आता जितना ये डिजर्व कर रहे हैं। और थोड़ी सी भी धन रेखा हमारी इस तरह की हुई, ये इस तरह की हुई तो इतना ग्रोथ नहीं देती, क्योंकि जब कमजोर होती है तभी नाड़ी का रेखा क्रॉस करती हुई दिखती है धन रेखा को। तो ये इतनी अच्छी धन रेखा मैं नहीं मानता। और यहाँ तक थोड़ा सा डिस्टर्बेंस इनकी धन रेखा पर मुझे ज़्यादा दिख रहा है और ये पीरियड होगा लगभग 44 तक का। उसके बाद थोड़ी सी अच्छी चल रही है और ये पीरियड आपके लिए काफ़ी गोल्डन रहेगा। ये दो साल का पीरियड 51 से लेकर 53 का पीरियड, बहुत ज़्यादा पैसे कमाओगे आप। और यहाँ पर थोड़ा सा वापस इनकम का थोड़ा सा कमी आएगी और ये पीरियड होगा 53 से लेकर 59 तक या 58 तक। उसके बाद वापस आपको इनकम की अच्छी स्थिति होगी। तो ये कंडीशन आपके हाथ में शो हो रही है। तो आप प्रॉपर्टी तो कभी भी खरीद सकते हो। हाँ, व्यवसाय चेंज करने के लिए जैसे आपने पॉलिटिक्स का सवाल पूछा, तो ये यहाँ पर अगर कोई ऐसी फिश साइन हो तो ये पॉलिटिक्स में सफलता दिलाती है, पर ये इस तरह के फ़ोनों से पता नहीं चलेगा। बाकी ऐसी कोई बहुत ज़्यादा सशक्त आपकी फेट लाइन नहीं है कि बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो। फिर भी आपको मैं एक आध उपाय दे दूंगा, उससे कोई चेंजेस आए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।